जय श्री राम भक्तों, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। कैसे हो आप सब? आशा करते हैं कि सभी जो हैं सुरक्षित ही होंगे और बालाजी महाराज माँ अम्बे की कृपा भी बनी हुई है, यही कामना आप सभी के लिए रहती है। तो आज हम जानेंगे कि कैसे हम जानें कि हमारी जो पूजा है क्या हमारे भगवान तक पहुंच रही है, माँ दुर्गा तक पहुंच रही है या बालाजी महाराज तक पहुंच रही है, जिनका हम डेली जो है पूजन करते हैं, क्या उन पूजा से वो स्वीकार कर पा रहे हैं हमारी पूजा या नहीं। तो अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी जानकारी मिलेगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपके परिवार पर निरंतर बरसती रहे, क्योंकि इसमें आपका पूर्ण रूप से अधिकार है। आप Baba ke pyare हो और जगत जननी माँ भवानी अंबिके की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करती रहे, ऐसी कामना अपने इष्ट देव और श्री माता रानी से करता हूँ। क्या होता है कि जब हम भगवान के प्रति कोई भी पूजा याचना करते हैं, क्या हमें जब ये पता नहीं होता कि हम ये जो पूजा कर रहे हैं क्या हमारे देवता तक ये पूजा पहुंच भी रही है या नहीं पहुंच रही, क्या हमारे इष्ट देव इस पूजा से खुश हो रहे हैं या नहीं हो रहे, या कोई कुल देवी की कृपा हो रही है या नहीं हो रही, तो ये कैसे हमें पता लगे, हम कैसे जाने कि हमें इस पूजा का फल प्राप्त हो रहा है या नहीं हो रहा। ऐसा होता है जब भी कोई कार्य होता है शुरुआती तौर पर, जैसा कि हम कभी कोई भोजन खा ग्रहण करते हैं और जब वो भोजन हम ऐसा खा लेते हैं, दो प्रकार का भोजन होता है। एक भोजन वो होता है कि जिसे खाने के बाद हमारी आत्मा तृप्त हो जाए और हम वाकई में कहें क्या बात है, क्या भोजन है, क्या आनंद है। उस आनंद से क्या तृप्त हुआ? आपकी अंदर की आत्मा, आपको तृप्त डकार भी आई, आप अंदर से संतुष्ट हुए, आपके अंदर से खुशी महसूस हुई। और एक भोजन ऐसा होता है कि जिसको खाने के बाद मानो आप मानो आपको जब स्वाद नहीं था, बस मिर्च मिर्च थी, मानो टेस्ट नहीं था, तो उससे क्या हुआ, वो उससे आप संतुष्ट नहीं हुए, अनसंतुष्ट हो गए, आपकी तृप्त डकार नहीं आई, पानी पिया, कलेजा जला, अलग बात है। तो इसी प्रकार से जब हम भगवान के प्रति जब कोई पूजा याचना करनी स्टार्ट करते हैं, अगर हमारी पूजा याचना के अंदर हमारे भाव प्रवेश कर जाएं, हमारे अंतर के भाव, जब वो अंतर के भाव भक्ति रूपेण माला के अंदर पिरो दिए जाते हैं, तब उससे भगवान को खुश होना ही होना पड़ता है और वो भगवान की कृपा भी आपके ऊपर प्राप्त होगी। और आप इसको खुद भी जान सकते हो, जिस पूजा को करने से आपके अंदर आनंद महसूस हो, आपको बेचैनी ना महसूस हो। शुरू शुरू में अगर हम कोई मंत्र जाप भी करते हैं या कोई पूजा याचना करते हैं, अगर मान लीजिए अगर आपने कोई सुंदरकांड का पाठ पकड़ लिया कि मैं इतने समय तक सुंदरकांड का पाठ कर रहा हूँ, ढाई घंटे का पाठ होता है, आपने शुरू शुरू में किसी को देखा देखी वो काम या यूट्यूब पर देखकर या कहीं से भी देखकर आपने कर लिया। अब आपने शुरू शुरू में जो भी भाव उसमें दिखाए होंगे उस भाव से अब उसका फल की प्राप्ति को आप देखने लग गए कि हमें फल कब प्राप्त होगा। मतलब इसी दौरान आपका जो ध्यान है उस फल की तरफ चला गया, भक्ति की तरफ नहीं गया। क्योंकि हमें किसी चीज का त्याग करना पड़ता है अगर उस शक्ति को प्राप्त करना पड़ता है। जब तक हम किस हम उस चीज को देखेंगे नहीं, हमें क्या है, हमें अब हमारा ये हो गया कि आज मेरा पूजा करते वक्त मेरा 21वां दिन है और आज आपका यह स्वार्थ रूपेण कार्य हो गया, आपके शरीर में दर्द होता है, अब वो उस जैसी भक्ति नहीं उत्पन्न हो रही जो शुरू शुरू में आपने मानो करी थी। तो भगवान कभी भी ये नहीं कहते कि आप इस प्रकार की भक्ति करो जिससे आपके अंदर से आप खुद बेचैन रहो। चाहे आप एक माला कर दीजिए, लेकिन नित्य नेम की भक्ति कीजिए, जिस भक्ति से आपको आनंद आए, आनंद मानो आपके अंदर से ही आनंद आए, और उस भक्ति करने के बाद आपको ये महसूस होए कि इस भक्ति की कृपा ही मेरे ऊपर है, इस भक्ति की कृपा से ही मेरे घर के अंदर ये सब कुछ हो रहा है। और उस भक्ति से, इतनी सी भक्ति से भी मान लो आपकी मान लो आपके घर में संतुष्टि है, कोई रोग नहीं है, कोई दोष नहीं है, कोई बीमारी नहीं है। कई बार हम भगवान की भक्ति को भी, भगवान की पूजा को भी धन से तोल देते हैं। कई बारी हमारे कर्म ऐसे होते हैं कुछ पिछले जन्मों के, जिन कर्मों के बारे में हम अज्ञात होते हैं, हमें कुछ नहीं पता होता।
पता नहीं,
क्या पता हमने पिछले जन्मों में कुछ ऐसे कार्य करे हैं जिस कार्य से आगे आने वाले जन्मों के अंदर हमें इस प्रकार के कार्य जो है भुगतने पड़े हैं।
परेशानियां होने
हमारे घर के अंदर कोई रोग नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, कोई दोष नहीं है, और घर के अंदर सुख शांति है, लेकिन आत्मा संतुष्ट नहीं हो रही। तो ये नहीं है कि आपकी भक्ति स्वीकार नहीं हो रही, उस भक्ति से जो मान लीजिए आपने पिछले कुछ जन्मों पहले क्या पता कोई ऐसे कार्य करे हैं जैसे कि किसी गर्भवती कुतिया को मारा हो एक्सीडेंट के दौरान, अनजाने वक्त मर गए हो। अब वो कर्म जो है आपके इस जन्म में भक्ति के साथ साथ कट रहे हैं, आपके देवता तक वो शक्ति प्राप्त हो रही है। अगर आपके घर में शांति है, आपके घर के अंदर खुशहाली है, सिर्फ आपके घर में धन का टोटा है, तो ये मत सोच लेना कभी भी कि भगवान की भक्ति कर रहे हो और धन नहीं आ रहा। धन जो है मानो अन्न तो आ रहा है, एक समय की रोटी चल रही है, भूखे हम नहीं सो रहे, क्योंकि हम उसकी परम पिता परमात्मा की संतान है। हमारे घर के अंदर मानो धन नहीं आ रहा, लेकिन अन्न आ रहा है, कैसे न कैसे आ रहा है ये हमें नहीं पता, इस बात को हम नहीं जानते। तो ये आपकी भक्ति भगवान तक स्वीकार हो रही है, इसमें यह संदेह नहीं करना कि आपकी भक्ति स्वीकार नहीं हो रही, क्योंकि आपके घर में कोई शारीरिक रोग नहीं है, कोई पीड़ा नहीं है, कोई दुख नहीं है, किसी भी प्रकार का कोई इस प्रकार की वो नहीं है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके देवता की कृपा आपके ऊपर नहीं है, आपके देवता की कृपा आपके ऊपर है। मान लो अब आपको ये लगता है कि वो कृपा है, लेकिन धन भी आवश्यक आवश्यक है। अब धन से आ, मन संतुष्ट होता है, आत्मा संतुष्ट होती है, फिर भक्ति में ज्यादा ध्यान लगता है। ये बात भी है। अगर धन हो जेब में होगा, अब मान लो क्या पता आपके ऊपर दस साल मुसीबत के हो, जो दस साल आपके ज्यादा मुसीबत में हो, क्या पता आप आपकी भक्ति से कंटिन्यू माला से वो दस साल पांच साल में रह गए हो। जिस प्रकार दो गिलास होते हैं भरे हुए, जब एक गिलास संकट का भरा हुआ होता है नीचे से लेकर ऊपर तक, उसमें पानी छलक जाता है, कष्ट से भरा हुआ होता है। अब एक गिलास जो होता है खाली, जब आप भक्ति करना स्टार्ट करते हो, पूजा पाठ करना स्टार्ट करते हो, तो उसका पानी जो है इसमें थोड़ा थोड़ा डलना स्टार्ट हो जाता है। अब डलने के बाद वो जो पानी है मैला है, जो पानी है मैला है जो इस गिलास में है, और जो ये गिलास है ये बाबा का है, ये संकटों का है, दुख का है, कष्ट का है। इसमें से थोड़ा थोड़ा पानी इस गिलास में आने लग जाता है। धीरे धीरे वो पानी जो है साफ सुथरा और फिल्टर होने लग जाता है। उसमें जो गलत प्रकार की जो बैड कण होते हैं, जो गलत बैक्टीरिया जैसे जो पदार्थ होते हैं, वो सब उससे रहित हो जाता है। मान लो वो जब एक वक्त आता है जब वो पानी एक पवित्र बन जाता है, वो आत्मा एक पवित्र बन जाती है। भगवान के प्रति निस्वार्थ भाव से की भी भक्ति अवश्य स्वीकार होती है। आपकी भक्ति को कोई भी बांध नहीं सकता। भक्ति को बांधने के लिए अब मान लो कहीं से तांत्रिक होते हैं, आपके घर के अंदर बंधन डाल दें, मान लो बंधन जो है आपके शरीर पर ही डला होगा, आप उस बंधन को स्वयं भी तोड़ सकते हो, उस बंधन को हरा सकते हो। क्योंकि अगर कंटिन्यू भगवान के प्रति प्रयास करी जाएगा, कंटिन्यू प्रयास करा जाएगा, तो आज नहीं तो कहीं ना कहीं से आपको माध्यम मिलेगा, माध्यम मिलेगा, कोई ऐसा भक्त मिलेगा, कोई ऐसा कार्य मिलेगा, वो बताएगा मेहंदीपुर के बारे में, आप जाओगे वहां कार्य करवाओगे, उसके बाद आप उस बंधन से भी मुक्त हो जाओगे। कहीं ना कहीं बाबा ने ही कहीं ना कहीं अनगिनत रूपों में उस कृपा को भेजा है। तो अब मेरे भक्त उस फलानी फलानी जगह में परेशान है। परसों मैं एक, एक फिल्म देख रहा था, उस फिल्म में धानु भगत की फिल्म थी माँ ज्वाला देवी। तो उस फिल्म के अंदर क्या हुआ कि माँ ज्वाला देवी धानु भगत को संकेत देती है कि फलानी फलानी औरत उस बच्ची की बलि देना चाहती है। तो उस बलि देने से पहले धानु भगत तो वहां पहुंचना पहुंचना, लेकिन उसका लड़का वहां पर पहुंच पहले पहुंच जाता है, तो वो बलि देने से उसको रोक देता है। तो कहीं ना कहीं माँ की कृपा अनगिनत रूपों में गई, धानु भगत भी गया और साथ में वो भी गया। तो इसी प्रकार से हमारे हमारी जो पूजा जो होती है अगर हमारे घर के अंदर सुख शांति है, वैभव है, मान लो हम पैसे से भगवान को मत तोलिए, हमारे कर्म भी बहुत ज्यादा जुड़े होते हैं, वो कहीं ना कहीं जुड़े हुए होते हैं, लेकिन हमारी भक्ति तो सच्ची है ना। हम भगवान के प्रति जो भक्ति कर रहे हैं वो तो निस्वार्थ कर रहे हो।
निस्वार्थ।
क्या भगवान इस बात को नहीं जानता? क्या भगवान से बढ़कर, हनुमान जी महाराज से बढ़कर कोई ऐसी शक्ति है जो आपकी भक्ति को काट देगी? आपकी भक्ति जो है भगवान के चरणों में जरूर जाएगी, आज नहीं तो कल जाएगी। आप स्वयं इस चीज को जानिए। जब आप पूजा पाठ करते हो, आपके भक्ति के अंदर अगर मन लग रहा है, आनंद आ रहा है, एक किस्म का भूख, जैसे कि मान लो आपको जिस दिन आप पूजा नहीं करते उस दिन आपको ऐसा लगता है कि मैंने आज कोई ऐसा कार्य है जो मैंने नहीं किया, क्योंकि अब वो एक आपकी आत्मा का हिस्सा बन गया है, आपके शरीर का एक हिस्सा बन गया है, वो एक आदत बन गई है, शरीर का एक सहारा बन गया है।
आदत बन
उसके बगैर आप रह भी नहीं सकते हो, उस भक्ति के बगैर आप रह भी नहीं पाओगे। तो कई बारी हम रोजाना की जो पूजा करते हैं आपके देवी देवता तक स्वीकार होती है, वो इस प्रकार से आप जान सकते हो, इस प्रकार से पता लग सकता है कि संतुष्टि है, घर में आत्मा तृप्त है। धन से मत तोड़िए। आप ये देखिए कि आपके घर में ना तो कोई दुख है, ना कोई दरिद्र है, ना किसी प्रकार गरीब भी है, मन शांत होनी चाहिए।
मन शांत।
आदमी तीन सौ रुपये भी कमा रहा है और तीन सौ रुपये भी कमाकर उसका अगर मन शांत है तो उसके बाद भक्ति की कृपा है। अगर कोई दस लाख रुपए भी कमा रहा है और तब भी वो अशांत है तो कहीं ना कहीं उसके ऊपर कृपा नहीं है। समझ गए, उसका मन जो है बेचैन हो गया है, उस धन में घुस गया है। आप जो जो गरीब है वो परमात्मा के प्रति रहेगा कि मेरे पास खोने को कुछ है नहीं, पाने पाने को उम्मीद है, तो भगवान के श्री चरणों का आसरा लेकर कृपा को प्राप्त करेगा और आपके देवी देवता की और आपके इष्ट की कृपा आपके ऊपर जरूर बनेगी। तो जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। मेहंदीपुर की पवित्र कृपा आपका निरंतर कार्य करते रहे, आपके परिवार में दुख और दरिद्रता का नाश रहे और घर में कभी भी जो भी असाध्य रोग है वो उनसे आप कोसों दूर रहो। जय श्री राम, जय माता की।